हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं मोबाइल से एक अच्छा logo किस तरीके से डिजाइन किया जाता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मोबाइल से एक अच्छा logo डिजाइन करने के लिए आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है पिक्सल लैब। इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों जैसे ही आप अपने फ़ोन में पिक्सल लैब एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हो, डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों आपको सिंपली इसको ओपन करना है। दोस्तों जैसे ही आप पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करते हो, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों पिक्सल लैब में logo डिजाइन करने के लिए आपको सबसे पहले तो यहाँ पर प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप प्लस पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको शेप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे आप शेप्स के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ से दोस्तों आपको सबसे पहले तो एक सर्कल सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं सबसे पहले एक सर्कल सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको स्टोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से आपको स्टोर को बढ़ा देना है। दोस्तों यहाँ पर मैं स्टोर को कुछ इतना रखता हूँ, आपको भी इतना रख लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपको जाना है ओपेसिटी में। ओपेसिटी में जाने के बाद में दोस्तों आपको इसे पूरा कम कर देना है। दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा स्टोर का साइज और कम कर लेता हूँ, यहाँ पर इतना रख लेता हूँ। दोस्तों उसके बाद में आपको यहाँ पर राइट पे क्लिक करना है। राइट पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको फिर से एक बार प्लस पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ से आपको टेस्ट सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको टेस्ट सिलेक्ट करना है। उसके बाद में यहाँ पर पेंसिल पे आपको क्लिक करना है और दोस्तों जो भी आपका youtube channel का नाम है, जैसे यहाँ पर मेरे youtube channel का नाम है डेली टेक, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ डी टी। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको कर देना है ओके पे क्लिक। ओके पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों अभी जो आपने लिखा उसको कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर बीच में सेट कर देना है। कुछ इस तरीके से आपको सेंटर में आपको लगा देना है सर्कल के। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है फॉन्ट वाले ऑप्शन पर और दोस्तों जो भी फॉन्ट की स्टाइल आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, जो भी आपको पसंद है सिंपली आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ से मैं ये वाला फॉन्ट यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल, ये वाली फॉन्ट स्टाइल मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर से आपको सिंपली कुछ इस तरीके से आपको अपना जो है आपने जो भी लिखा है उसको अपने सर्कल में सेट कर देना है। इस तरीके से सर्कल में आपको बीचों बीच लगा देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इसे कुछ इस तरीके से कर देता हूँ। इसको दोस्तों हमने यहाँ पर सेट कर दिया है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कलर। तो दोस्तों आपको इसे कलर कर देना है ब्लैक और दोस्तों यहाँ से आपको जाना है स्टाइल में और इसे कुछ इस तरीके से बोल्ड कर देना है। दोस्तों अगर आप चाहो तो इसे इटैलिक भी कर सकते हो, कुछ इस तरीके से आपका जो आपने जो भी लिखा है वो टेढ़ा हो जाएगा। दोस्तों अगर आप चाहो तो इटैलिक अप्लाई कर सकते हो, अगर आपको नहीं लगाना है तो सिंपली आपको यहाँ से इटैलिक पे क्लिक करके इसे हटा सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं इटैलिक लगाना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं इसे रहने देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ से जब भी आपका यहाँ पर पूरी स्टाइल हो जाएगी आपको राइट पर क्लिक करके बैक आ जाना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको एक देखने को मिलेगा लेयर का ऑप्शन, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मर्ज का, आपको इन दोनों को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर इसे इस तरीके से आपको मर्ज कर देना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो है मतलब ये दो थे तो यहाँ पर एक हो गया है। उसके बाद में आपको सबसे लास्ट में जाना है, यहाँ पर आपको देखने को मिला एम्बोस का ऑप्शन, इसे आपको कर देना है एनेबल। दोस्तों जैसे आप एनेबल करोगे तो आपका जो है कुछ इस तरीके का हो जाएगा। दोस्तों आपको इसे थोड़ा बड़ा कर लेना है, उसके बाद में आपका जो ठीक हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको जितना भी आपको रखना है आपको यहाँ पर सेट कर देना है, जितना भी आप लाइट एंगल रखना चाहते हो सिंपली आपको यहाँ से सेट कर देना है।
लाइट एंगल दोस्तों आप जितना भी रखना चाहते हो सिंपली आपको यहाँ से रख देना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिलेगा इंटेंसिटी। तो दोस्तों आप इंटेंसिटी को जितना भी बढ़ाना चाहते हो घटाना चाहते हो आपको अपने हिसाब से कर लेना है। जिस तरीके का logo आपको मतलब अच्छा लग रहा है आपको यहाँ से कर लेना है। यहाँ पर आपको हार्डनेस जितना भी बढ़ाना है आप बढ़ा सकते हो। यहाँ पर आपको नीचे एक बीवेल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप अपने हिसाब से कर सकते हो। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो हमारा logo मतलब कि यहाँ पर बन चुका है। तो दोस्तों आप भी कुछ इस तरीके से अपने youtube channel ke liye एक अच्छा logo design कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी।